Everyone, welcome to Many Smile friends and students. क्या आप SSC, banks, stenographer, CDS, NDA और UPSC की तैयारी कर रहे हो और उसमें कुछ प्रॉब्लम्स हो रही है उसके इंग्लिश सेक्शन में क्या आपको ग्रामर्स के सारे रूल्स याद करने पड़ रहे हैं या सिनोनिम्स हो या एंटोनिम्स हो या idioms and phrases याद करने पड़ रहे हैं? तो घबराए नहीं, आपके लिए लेकर के मैं आ रहा हूं ढेर सारा वीडियो जिसमें आपको कुछ भी याद नहीं करना पड़ेगा। जी हाँ, कुछ भी याद नहीं करना पड़ेगा। तो अभी हम देखते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं नेक्स्ट वीडियो बी फॉर पे लेने वाला हूं, बी फॉर idioms पे लेकर के आने वाला हूं। तो अभी देखते हैं, हमारा फर्स्ट इडियम है बैक एंड कॉल। क्या है? बैक एंड कॉल मीन्स होता है सेवा में हाजिर। अब देखिए कैसे मीनिंग होगा, बैक एंड कॉल मीन्स सेवा में हाजिर, कैसे मीनिंग होगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है बैक एंड कॉल, ठीक है। अब देखिए मान लीजिए इस बैक को हम बी ए सी के लिखते हैं, मान लीजिए, मान लिया जाए इस बैक को ना बी ए सी के लिखता हूँ मैं, हाँ यहाँ पे लिखा हुआ है बी ई सी के, लेकिन हम लिखते हैं बी ए सी के। बैक मीन्स क्या होता है? पीछे, एंड में होता है और, और कॉल मीन्स होता है बुलाना, ठीक है। अब मान लीजिए आप मुझसे पढ़ाई कर रहे हो, क्लास में हो, आप मुझसे क्लास में हो, पढ़ाई कर रहे हो, आप मुझसे पढ़ रहे हो क्लास में, और उसके बाद मैंने आपको लीव कर दिया, छुट्टी दे दिया, छुट्टी दे दिया, आप जाओगे यहाँ क्लास से निकलो, आप जाओ। जैसे आप गए बाहर तो मैं पीछे से आया, मैं पीछे से आया और आपको कॉल किया। मान लो आपका नाम है Rohit, मैं बोला हे Rohit एक मिनट इधर आना, मैं वो, मैं पीछे से गया और मैं आपको बुलाया ना, तो आप क्या बोलोगे? ये सर मैं आ रहा हूँ सर। अब देखो आ रहा हूँ को मैं बोल सकता हूँ ये सर, ये सर बताइए सर, हाँ हाजिर हूँ सर। अब आ रहा हूँ को हिंदी, शुद्ध हिंदी की बात करें तो यही आएगा ना मीनिंग, आ रहा हूँ सर। फिर आने के बाद क्या बोलेंगे? हाँ सर, हाँ सर बताइए सर, कोई काम है सर, यानी कोई सेवा है तो बताइए सर। आगे मीनिंग हाजिर है, क्योंकि आ गया सर, ये सर, हाँ आ गया सर, आ गया सर, ये ना आगे का हिंदी में हो गया हाजिर हूँ सर। मैं एक बात बोलूँगा आपको, मैं जो भी कुछ पढ़ाऊँ आपको इस पूरे बिना लिखे और बिना याद किए रिमेंबर करने का एक रूल्स मैंने बनाया है कि पहला रूल है कि जो भी कुछ मैं आपको पढ़ाऊँगा आपको विजुअलाइज करनी है, यस आपको उसको आंख बंद करके विजुअलाइज करना है। और दूसरा रूल ये है कि आपको मेरे साथ lip sync करनी है ताकि आपको आपका माइंड कंसंट्रेट हो, आपको lip sync करनी है। और तीसरा है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक ज़रूर करना, आपके लिए फ़ायदा साबित हो रहा है, फ़ायदेमंद हो रहा है। अगर ये वीडियो आपको फ़ायदा पहुंचा रहा है तो प्लीज़ इसे किसी एक फ्रेंड्स के साथ, अपने एक फ्रेंड के साथ आप शेयर ज़रूर करना। और अगर अच्छा नहीं लगे तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करना प्लीज़।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
तो हम आते हैं अपने पॉइंट पे। बैक, यहाँ पे है ब्लैक एंड ब्लू। हमारा नेक्स्ट इडियम है ब्लैक एंड ब्लू। अब देखिए, हो गया बुरी तरह मार खाया हुआ, कैसे मीनिंग आया? ब्लैक एंड ब्लू का मतलब बुरी तरह मार खाया कैसे मीनिंग आया? देखिए आप गौर कीजिए, यहाँ पे आपको पता है, किसी मूवी में देखा होगा आपने कि अगर कोई हीरो कोई अगर पिटाई खाता है, मार खाता है, तो पहले वहाँ पे ब्लू हो जाता है। या आपको खुद भी पता होगा, अगर बॉडी में कहीं पे चोट लगती है, गहरी चोट लगती है, बहुत ज़्यादा चोट लग जाता है, तो पहले वहाँ पे ब्लू होता है, पहले वहाँ पे क्या होता है, नीला पड़ जाता है, और वही नीला बाद में क्या होता है, ब्लैक हो जाता है। इसका मतलब बताइए, अगर पहले ब्लू हुआ बाद में ब्लैक पड़ गया वहाँ पे, तो बताइए कितना चोट लगा हुआ है, कितना मार खाया वो बंदा। अगर कोई ऐसा बंदा है जिसको पहले ब्लू हो गया था और उसके बाद फिर ब्लैक पड़ गया, तो बताइए वो कितना मार खाया, बुरी तरह मार खाया कि नहीं खाया? आ गया आंसर,
मैं नहीं मानता।
सर आ गया आंसर, बुरी तरह मार खाया, ब्लैक एंड ब्लू मतलब बुरी तरह से मार खाया हुआ। अब इसको इमेजिन कीजिए, विजुअलाइज कीजिए, lip_sync कीजिए मेरे साथ कि ब्लैक एंड ब्लू, अगर कोई ऐसा बंदा है जो पहले, अ, इतना मार खाया था कि पहले ब्लू पड़ गया बॉडी पर, उसके बाद उसे ब्लैक पड़ गया, तो बताइए कितना मार खाया, वो बहुत बुरी तरह मार खाया हुआ कि नहीं खाया हुआ है। आगे आंसर। हमारा नेक्स्ट इडियम है, हमारा नेक्स्ट इडियम है ब्लैक एंड व्हाइट। अब बताइए ब्लैक एंड व्हाइट में लिखित रूप से कैसे होगा? जबकि हो सकता है कि black and white, black and blue, हम तो जो लिखित रूप से लिखते हैं वो तो ब्लैक एंड ब्लू भी हो सकता है, ब्लैक एंड रेड भी हो सकता है, ब्लैक एंड व्हाइट ही क्यों आया? व्हाइट एंड रेड भी हो सकता है, व्हाइट एंड ब्लू भी हो सकता है। यहाँ पे व्हाइट एंड ब्लैक या ब्लैक एंड व्हाइट ही क्यों आया, कैसे हुआ मीनिंग, लिखित रूप से कैसे आया मीनिंग, समझिएगा। आप कचहरी पे जाते होंगे जहाँ पे कोर्ट होता होगा, कट कोर्ट, आप मुझे बताइए, आप वहाँ पे एफिडेविट बनता है, हमारा शपथ पत्र बनता है। जैसे अगर आप, अ, किसी स्कूल में अगर आपका कोई डिग्री में कोई नाम गलत हो गया है तो वो बोलता है एफिडेविट बनवा के लाइए, या ज़मीन जब जहाँ पे, अ, बिक्री होती है तो वो बोलते हैं एफिडेविट बनवाना पड़ता है। उसके लिए क्या होता है कि जहाँ पे एफिडेविट बनता है वही लिखित, उसी का लिखित रूप से प्रमाणित है वो। अब बताइए जो लिखित रूप से एफिडेविट बनता है उसका शीट कैसा होता है? उसका शीट होता है वाइट, यस शीट होती है वाइट, और जो लिखावट होती है वो हमेशा ब्लैक ही होती है। जो टाइपिंग, जो टाइप करते हैं ना, वो शीट होती है वाइट, और जो टाइप करते हैं वो हमेशा ब्लैक ही होता है। और उसी, उसी जो, अ, लिखावट, लिखावट होता है उस पर वकील का सिग्नेचर होता है, उसके बाद वो लिखित रूप से प्रमाणित होता है, लिखित रूप से।
तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं।
पर अब मुझे बताइए कि वहाँ से मीनिंग आएगी नहीं लिखित रूप से? आप जो लिखते हैं या हम जो लिखते हैं उसे कोई प्रमाणित नहीं है, लेकिन वहाँ जो ब्लैक एंड व्हाइट लिखाता है कचहरी पे, जिसका सीट व्हाइट होता है और जो लिखावट होता है टाइपराइटिंग का वो हमेशा ब्लैक ही होता है, उसी का लिखित रूप से प्रमाणित है कि नहीं एफिडेविट का? अब मुझे बताइए, तो आया कि नहीं है वो? तो आगे यहाँ से मीनिंग आंसर। आइए नेक्स्ट मीडियम पे हम आते हैं। हमारा नेक्स्ट इडियम है बोथ एंड्स मीट। क्या है? बोथ एंड्स मीट मतलब गुजर बसर करना या रोजी रोटी कमाना। समझिएगा कैसे मीनिंग आया, बोथ एंड्स मीट होता है गुजर बसर करना या रोजी रोटी कमाना, कैसे मीनिंग होगा?
देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि बोथ मीन्स क्या होता है, दोनों। हम ले सकते दोनों, हम दोनों से लेते हैं। देखिए फिर से मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे वर्ड के कई बार वर्ड के मीनिंग से आंसर आ जाएंगे, कई बार वर्ड के मीनिंग से आंसर नहीं आएंगे। आपको मीनिंग के भाव पे जाना हो या मैं जो भाव निकालूंगा उससे समझने के लिए उसका प्रयास करना है। बस आपको विजुअलाइज करनी है, मेरे साथ lip_sync करना है, और अगर उसको ये lip_sync करने के बाद उसके बाद और कुछ कमी हो, अ, मेरे वीडियो कैसा लग रहा है, कुछ कमी हो तो आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। Thank you. अच्छा लगे तो भी बताएं। Thank you. आते पॉइंट पे हम बोले बोथ एंड्स मीट। अब बोथ मीन्स हम लेते हैं, बोथ मीन्स दोनों होता है, दोनों हम दोनों से लेते हैं। मेरा बीवी बच्चा, ठीक है, बीवी बच्चा। एंड्स मतलब होता है अंत अंत तक, एंड मतलब होता है अंत तक, है ना, अंत, और एंड्स मतलब होता है अंत अंत तक, ठीक है। अब देखिए अंत अंत तक को हम लेते हैं, दिन का अंत क्या होता है, शाम होता है, हम लेते हैं शाम शाम तक, ठीक है। और मीट मतलब होता है मिलना। अब देखिए यहां बोला है बोथ एंड्स मीट, मतलब शाम शाम तक, एंड्स मतलब शाम शाम तक दोनों के लिए, मतलब मेरे बीवी बच्चे के लिए कुछ मिल जाए, कुछ मिल जाए, ये मीनिंग आ रहा है यहां से, क्योंकि हम मीनिंग सीधा तो निकालते नहीं है, इंग्लिश में उल्टा टेढ़ा मेढ़ा निकालते हैं मीनिंग। देखिए बोल रहा है कि शाम शाम तक दोनों के लिए, या मतलब मेरे बीवी बच्चे के लिए कुछ मिल जाए, हे भगवान कुछ मिल जाए। अब बताइए हम भगवान से क्या मांग रहे हैं, हम मांग रहे हैं कि भगवान इतना दे देना कि मेरा रोजी रोजी रोटी चल जाए।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
अब समझिए, मान लीजिए कि मैं एक रिक्शा वाला हूँ और सुबह से शाम तक मैंने, अ, अ, मेरी सुबह से लेकर दोपहर तक मेरी कोई, अ, पैसेंजर नहीं मिला, तो मैं भगवान से क्या बोलूँगा, हे भगवान भाई इतना दे देना भगवान, आज घर वापस खाली हाथ ना जाए, इतना दे देना कि मेरा बीवी बच्चा कम से कम खा के सो जाए, बस इतना ही देना। अब बताइए वो क्या बोल रहा है कि शाम शाम तक इतना मिल जाए कि मेरे दोनों, यानी शाम शाम तक इतना मिल जाए कि मेरे दोनों मतलब बीवी बच्चे खा कर सो जाए, मतलब क्या, मेरा गुजर बसर चल जाए, बस इतना ही,
बात तो सही है। <laughs> दौड़ना तो पड़ता है।
रोजी रोटी चल जाए। ये मीनिंग आया कि नहीं आया? मैं फिर से बोल रहा हूँ, आपको वर्ड पे नहीं जाना है, वर्ड्स के भाव पे जाना है। ऐसे ही आपको सारे idioms याद होंगे। हमारा नेक्स्ट इडियम है बैट एंड आई लीड, मतलब होता है भावहीन या प्रतिक्रियाहीन। गौर, गौर कीजिए, बैट मीन्स होता है चमगादड़ और एन मीन्स होता है एक, और आई एक ले लेते हैं, एन तो लिया, नाउन है इसलिए आर्टिकल ले लिया। आई, आई लीड मतलब होता है आंख होता है। अब आप मुझे बताइए यहां से आंसर आया कि नहीं आया कि चमगादड़ का आंख, यहां बोला है चमगादड़ का आंख। आप बताइए चमगादड़ का आंख दिन में प्रतिक्रियाहीन होता है कि नहीं होता है, दिन में भावहीन होता है कि नहीं होता है? आ गया आंसर, आ गया आंसर, यस। आपको ज्यादा याद करने की जरूरत ही है ही नहीं, आपको मेरी बात पे चलने की जरूरत है। बैट एंड आईलिड मतलब चमगादड़ का आंख क्या होता है, दिन में प्रतिक्रियाहीन होता है कि नहीं होता है, इनएक्टिव होता है कि नहीं होता है, भावहीन। आपको आप एक, एक जगह ऊपर लटका रहता है, वो कुछ नहीं करता है। तो यहां से आपको ये idioms याद हो गए। अगर आपको ये वीडियो, मैं फिर से बता रहा हूं, ये कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा नेक्स्ट इडियम है बैक बर्नर। क्या है?
बैक बर्नर, और ये इडियम आ रहा है जिसे ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाए। क्या हो रहा है? बैक बर्नर, जिसे ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाए, ऐसा कोई मुद्दा है। अब कैसे मीनिंग आएगा जिसे ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाए? अपने आप मीनिंग आ जाएगा, समझिएगा। आप, आप मुझे बताइए कि क्या आपने स्टोव का नाम सुना है? आज गैस चूल्हा का टाइम आ चुका है, हम लोग, हमारी मम्मी घर पे गैस चूल्हे पे खाना बनाती है। क्या आपको पता नहीं कि पहले ज़माने में ये स्टोव पे खाना बना करता था, स्टोव पे, उसमें वहाँ उसका एक बर्नर हुआ करता था, बर्नर, और आज वही बर्नर घर के पिछवाड़े में फेंका हुआ है, पता है ना? क्या आज उस बर्नर का कोई महत्व है? बताइए। है, थोड़ा बहुत महत्व है। आप कभी घूमेंगे तो रेड़ी पे, फुट फुटपाथ पे चाय वाय बनाने वाले मिल जाते हैं, स्टोव पे बनाते हैं, लेकिन उसके अलावा कोई इसका महत्व है? यानी आपको जो, अब उसका कुछ ज़्यादा महत्व नहीं रहा। इसीलिए बैक बर्नर मतलब जिसे ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाए।
Wait a minute. Who are you?
कोई ऐसा मुद्दा हो सकता है, कोई ऐसा मुद्दा हो इसे ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाए। मैं बोलूँगा बैक बर्नर तो अपने घर के स्टोव का बर्नर याद कीजिए, आज आपके घर के किसी स्टोर रूम में फेंका हुआ होगा, बैक पिछवाड़े में फेंका हुआ होगा, तो आप बैक बर्नर, अब बताइए बैक घर के पिछवाड़े में बर्नर क्यों फेंका हुआ है? क्योंकि आज उसका उतना कुछ ज़्यादा महत्व नहीं रहा। हमारा नेक्स्ट इडियम क्या है कि बैक द रॉन्ग हॉर्स, बोल रहा है बैक द रॉन्ग हॉर्स, मतलब हो गया कि किसी गलत या कमजोर व्यक्ति का समर्थन करना। मेला में गया जहाँ पे घोड़े पे पैसा लगाया जा रहा है, आप समझिएगा घोड़े पे पैसा लगाया जा रहा है, मैं लगाया सौ नंबर घोड़े पे पैसा लगाया, लेकिन मैं हार गया, वहाँ पे मैं मतलब मेरे पैसे डूब गए, ठीक है। तो आप क्या बोलोगे सर? आप गलत घोड़े पर पैसा लगाया, यानी गलत घोड़ों के पीछे आपने पैसा लगाया। इसका मत, और मैंने गलत घोड़ा नहीं बल्कि उसके जो घुड़सवार था ना उसको देख करके मैंने पैसा लगाया था। इसका मतलब कहीं ना कहीं वही बोलना चाहिए सर, आप गलत घोड़े पर पैसा लगाया या गलत आदमी का समर्थन किया आपने जो घुड़सवार था, तो मीनिंग आ रहा है गलत या कमज़ोर व्यक्ति का समर्थन करना। हो सकता है हमने घोड़ा को इतना सुंदर था, सुंदर था घोड़ा, हम उसको सुंदरता को देख करके हम उसका मतलब समर्थन कर दिए कि बड़ा अच्छा लग रहा है, यंग है, सुंदर है, इसी पे पैसा लगाते हैं। इस तरह से होता है ऐसा। कई बार क्या होता है कि जो व्यक्ति काफ़ी मासूम होता है और काफ़ी मतलब ऐसा होता है कि जो काफ़ी मासूम होता है और अपनी बातों को बड़े ही प्यार से रखता है, आपको लगता है कि ये सही कह रहा होगा, तो और आप उसका समर्थन कर देते हैं, और कहीं ना कहीं वो वो व्यक्ति गलत व्यक्ति होता है। कई बार ऐसा साबित हुआ है कि वह व्यक्ति गलत व्यक्ति होता है, अपने इमोशन का वो इस्तेमाल करता है। तो हम कहीं ना कहीं क्या करते हैं, बैक द रॉन्ग हॉर्स करते हैं, हम गलत आदमी का समर्थन करते हैं उस टाइम में, यानी बैक द रॉन्ग हॉर्स, यानी गलत घोड़े के ऊपर पैसा लगाना, मतलब किसी गलत घोड़े का या गलत व्यक्ति का समर्थन करना। यहाँ पे मुहावरा है तो घोड़े से हम व्यक्ति लेंगे, क्योंकि मुहावरा में हम शब्दों पे नहीं जाते हैं, शब्दों के भाव पे जाते हैं। तो यहाँ से हम लेंगे उसका घोड़े का लेंगे हम व्यक्ति से लेंगे हम, क्योंकि गलत व्यक्ति का समर्थन करते हैं, हम घोड़े का समर्थन नहीं करते हैं ऐसे, हाँ, अपने रियल लाइफ में। तो ये रहा हमारा आज का idioms. अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें।
क्या सोच है रे तेरी?
मानना पड़ेगा।
मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक वीडियो बनाने में कई बार वीडियो को फिर से स्टार्ट करना पड़ता है और कई बार वीडियो, एक वीडियो बनाने में मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है, इसमें एडिटिंग में या बहुत सारी चीज़ों में। तो अगर ये वीडियो आ, मैं आपके लिए फ्री में दे रहा हूँ तो आपसे बस एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे वीडियो को लाइक करें और अगर ये आपको फ़ायदा पहुँचा रहा हो तो अपने एक दोस्त को ज़रूर शेयर करें और आपको जैसा भी लग रहा हो आप उसे कमेंट ज़रूर करें। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, bye, good luck, thank you, thank you very much. आप खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अपने सक्सेस लाइफ में सक्सेस हासिल करें।
क्या बात है।
Thank you, thank you very much.